नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर निखिल, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, अगर आप लंबी रेस का घोड़ा बनना चाहते हैं, आप लंबी रेस का घोड़ा अभी नहीं है, आपको प्रीमेच्योर एजुकेशन की प्रॉब्लम्स है, आप अपने पार्टनर को पूरी तरह से संतुष्ट नहीं कर पाते हैं, एंजॉय नहीं कर पाते हैं, आपको ईडी की प्रॉब्लम्स है, आपका स्पर्म बहुत ही जल्दी एजुकुलेट हो जाता है, यह आपकी समस्या है, तो आज के इस वीडियो में मैं आपको टॉप थ्री ऐसी होम्योपैथिक मेडिसिन बताने वाला हूं जो प्रीमेच्योर एजुकुलेशन की प्रॉब्लम्स के लिए, इरेक्टाइल डिसफंक्शन की प्रॉब्लम्स के लिए पूरी तरह से आपको आराम हो जाएगा। आज की इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसी मेडिसिन बताने जा रहा हूं, शायद ही किसी वीडियो में आपको देखने को मिली होगी। वह एक नेचुरल मेडिसिन है। इस मेडिसिन को आप तीन महीने तक यदि रेगुलर यूज कर लेते हैं तो आपको जो ईडी की प्रॉब्लम्स है वह पूरी तरह से ठीक हो जाएगी। यदि आपका बहुत ही जल्दी इजुकुलेट हो जाता है, इंसर्ट करते ही आपको इजुकुलेशन हो जाता है, आपका वीर्य निकल जाता है, तो आप एंजॉय भी नहीं कर पाते हैं, तो उसमें आपको पूरी तरह से आराम हो जाएगा। आज के इस वीडियो में मैं जो मेडिसिन बताने वाला हूं वह काफी इफेक्टिव है, कई पेशेंटों में यूज की गई है। यंग एज में इसके काफी अच्छे रिजल्ट्स हमें देखने को मिले हैं कि यदि एक्यूट कंडीशन में यहाँ प्रॉब्लम्स हो गई है तो व्यक्ति बहुत ही जल्दी क्योर हो जाता है। यदि क्रोनिक कंडीशन हो गई है तो व्यक्ति को धीरे धीरे कर, करके हमें उसमें आराम देखने को मिलता है। साथ ही साथ दो एक ऐसी मेडिसिन मैं बताने वाला हूं जो काफी इफेक्टिव है, कई पेशेंटों में इसका यूज किया गया है। यदि आपको ईडी की प्रॉब्लम्स है, बहुत ही जल्दी इजुकुलेट हो जाता है, एंजॉय आप नहीं कर पाते हैं, तो यह वीडियो आपके लिए काफी इंफॉर्मेटिव है। यदि इस वीडियो को आप पूरा अंत तक जरूर देखें। परिवार में, फैमिली में किसी को यह प्रॉब्लम्स हो गई है तो ये वीडियो आप उन तक फैमिली में शेयर कर सकते हैं। आप अपने फ्रेंड में जरूर शेयर कर दीजिएगा ताकि वह इस मेडिसिन का यूज करके अपनी प्रॉब्लम्स को पूरी तरह से ठीक कर सकें। तो चलिए दोस्तों, देर ना करते हुए इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले यदि आप हमारे चैनल पे नए हैं, यदि आप हमारे चैनल से जुड़ना चाहते हैं तो रेड कलर की बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लें। साथ ही साथ बेल आइकन की घंटी को जरूर प्रेस करके रखें ताकि सभी लेटेस्ट मेडिसिन की अपडेट सबसे पहले आपको मिल सके। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, बात करेंगे प्रीमेच्योर एजुकुलेशन की प्रॉब्लम्स के बारे में, इरेक्टाइल डिसफंक्शन की प्रॉब्लम्स के बारे में। दोस्तों, यह एक ऐसी समस्या हो गई है जो हमें हर पेशेंटों में आम देखने को मिलती है, या यंग एज में भी हो जाती है और यह ओल्ड एज में भी हमें देखने को मिलती है। 45 प्लस में भी यह समस्या हमें देखने को मिल रही है। जवानी में कुछ गलतियां कर लेते हैं, मास्टरबेशन कर लेते हैं, जिसके कारण यह प्रॉब्लम्स हो जाती है, और ओवर सेंसिटिवनेस के कारण भी यह प्रॉब्लम्स हमें देखने को मिलती है। हस्तमैथुन के कारण भी व्यक्ति में यह प्रॉब्लम्स हमें देखने को मिल रही है।
आजकल की एक ऐसी स्थिति बन गई है कि मोबाइल का ज़्यादा यूज़ करने के कारण, पॉर्न देखने के कारण व्यक्ति गलत संगति में चला जाता है और गलत संगति में जाने के बाद व्यक्ति को धीरे धीरे करके यह प्रॉब्लम्स का वह शिकार हो जाता है और उन्हें कोई भी जानकारी नहीं होती है। तरह तरह की मेडिसिन व्यक्ति यूज़ करता है, एलोपैथिक यूज़ करता है, आयुर्वेदिक मेडिसिन यूज़ करता है और होम्योपैथिक भी मेडिसिन यूज़ करता है। जहाँ से उसे जहाँ से जानकारी मिले वही मेडिसिन बाहर यूज़ करते रहता है, पर उन्हें रिजल्ट नहीं मिलते हैं। तो आज की इस वीडियो में टॉप थ्री ऐसी होम्योपैथिक मेडिसिन जो मैंने बताने वाला हूं, ओनली फॉर ईडी में इसका यूज किया जाता है। सिम्टम यदि आपको मैच कर रहे हैं तो आप इस मेडिसिन का यूज कर सकते हैं, पर एक ऐसी होम्योपैथिक मेडिसिन है जिसका ओनली फॉर ईडी में ही यूज किया जाता है। दोस्तों यह हर्बल मेडिसिन है, होम्योपैथिक मेडिसिन है और आप इसे लॉन्ग टाइम भी ले सकते हैं। इसके किसी तरह के भी कोई भी साइड इफेक्ट्स नहीं है, बिल भी सेफ मेडिसिन है, आप यूज कर सकते हैं। तो चलिए जानते हैं दोस्तों पहले नंबर पे वेरी इफेक्टिव होम्योपैथिक मेडिसिन जिसका नाम है दोस्तों ओसिमम जी। इसका नाम आपने नहीं जानते हैं, यह तुलसी से बनाई जाती है। ओसिमम कैन तुलसी से बनाई जाती है, ओसिमम सैन तुलसी से बनाई जाती है जिसे श्याम तुलसी कहा जाता है। दोस्तों तीन प्रकार की तुलसी होती है जो हमारे शरीर में मदर टिंचर फॉर्म में यूज की जाती है और कई रोगों को ठीक करने के लिए अलग अलग तुलसी का यूज किया जाता है। ओशियम कैन जो तुलसी होती है वह किडनी की पथरी को डिसॉल्व करने के लिए काम करती है। ओशियम सेंटेलिस जो होती है वह सर्दी जुकाम को ठीक करने का और इम्यूनिटी को बूस्ट करने का काम करती है। और ओशिमम जी ओशिमम जी मैं यहाँ पिक्चर लगा देता हूं, आप इसे अच्छी तरह से देख लीजिए। यहाँ जो व्यक्ति जल्दी ही झड़ जाते हैं, एंजॉय नहीं कर पाते हैं, वीर उनका जल्दी निकल जाता है, तो उस कंडीशन को ठीक करने के लिए ओसिमम जी का यूज किया जाता है। मैं यहाँ पिक्चर लगा देता हूं, आप इसे अच्छी तरह से देख लीजिए। दोस्तों यह एक ऐसी मेडिसिन है, इसका यूज काफी लंबे समय से होम्योपैथिक में भी किया जा रहा है और आयुर्वेदिक में भी किया जा रहा है, पर इसकी जानकारी बहुत ही कम लोगों को, कम लोगों को है और यह मार्केट में बहुत ही कम उपलब्ध होती है। इसका नाम है दोस्तों ओसिमम जी। मैं यहाँ पिक्चर लगा देता हूँ, आप देख लीजिए। यहाँ ओनली फॉर जिसे प्रीमेच्योर एजुकुलेशन की प्रॉब्लम्स हो गई है, इरेक्टाइल डिसफंक्शन से वह व्यक्ति परेशान है या उसकी मैरिज होने वाली है और इस तरह से गलत संगति की शिकार होने के कारण व्यक्ति फंस चुका है, तो यदि यह मेडिसिन ले लेता है तो वह पूरी तरह से ठीक हो जाता है। दोस्तों यह मदर टिंचर फॉर्म में भी आती है, यह पोटेंसी के फॉर्म में भी आती है और यह ट्राइचुरेशन आती थ्री एक्स के फॉर्म में भी आती है। पर मेन बात यहाँ पे ये आती है कि किस पोटेंसी में हम यूज करें। तो दोस्तों यदि आपको क्रोनिक कंडीशन है तो आप ऐसा सोचेंगे कि मैं हायर पोटेंसी में यूज कर लूं तो जल्दी जल्दी ठीक हो जाऊं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है होम्योपैथिक में। इस बात का विशेष ध्यान रखें। मैं आपको यही कहूंगा, यदि आपको एक्यूट कंडीशन है तो आप थ्री एक्स में यूज करें। यहाँ थ्री एक्स में डाइल्यूशन फॉर्म में भी मिल जाएगी और ट्राइचुएशन फॉर्म में भी मिल जाएगी। यदि आपको ट्राइचुएशन फॉर्म में मिल जाती है तो चार चार गोली सुबह दोपहर शाम मीठी गोली है, चूस के आप खा लीजिएगा, घोड़े जैसी रफ्तार आपकी हो जाएगी। जैसे घोड़े लंबी रेस में दौड़ते हैं, इसी तरह से बेड पे आप लंबी रेस की तरह दौड़ सकेंगे। यहाँ डाइल्यूशन के फॉर्म में भी आती है, यदि थ्री एक्स में डाइल्यूशन फॉर्म में मिल रही है तो चार बूंद सुबह और चार बूंद शाम को आप यूज कर सकते हैं। दोस्तों, यहाँ मदर टिंचर के फॉर्म में भी आती है। मदर टिंचर में यदि आप यूज करते हैं, बिल भी सेफ है, छह महीने तक रेगुलर लिया जा सकता है। इसे मदर टिंचर फॉर्म में पंद्रह बूंद सुबह, पंद्रह बूंद दोपहर में, पंद्रह बूंद रात में लिया जाता है। इसके बहुत ही अच्छे रिजल्ट हैं, आप इसे लॉन्ग टाइम भी यूज कर सकते हैं। यह एक स्पेसिफिक मेडिसिन है, इसका यूज किया जाता है। इसके साथ ही साथ यदि आप दो मेडिसिन साथ में ले ले तो आपकी प्रॉब्लम पूरी तरह से ठीक हो जाती है। नेक्स्ट मेडिसिन आती है दोस्तों कैलेडियम। कैलेडियम बहुत ही अच्छी मेडिसिन है। इरेक्शन आना बहुत ही जरूरी है, इस बात का विशेष ध्यान रखें। यदि आप ईडी को ठीक कर रहे हैं और आपके इरेक्शन ही नहीं आ रहे हैं तो फिर ये जो है आपके लिए इफेक्टिव नहीं रहेगा, क्योंकि इरेक्शन आना चाहिए। यदि प्रॉपर हार्डनेस है, इरेक्शन आपको आ रहे हैं तो फिर आप लॉन्ग टाइम तक एंजॉय कर पाएंगे। तो कैलेडियम आप ले लें, 200 पोटेंसी में एक महीने ले लें, एक महीने के बाद बंद कर देना, चार बूंद टंग डोज, डंग डोज आपको लेना है। साथ ही साथ सेलेनियम लेना दोस्तों। सेलेनियम क्या होता है, कई परसेंट 200 में लेते हैं, कई परसेंट थ्री हंड्रेड थर्टी पोटेंसी में लेते हैं, कई थ्री एक्स में लेते हैं, कई मदर टिंचर फॉर्म में ले लेते हैं। तो यह बिल्कुल भी सेफ नहीं है। आपकी शरीर की, आपका जो शरीर है किस पोटेंसी को एक्सेप्ट करेगा, प्रॉब्लम्स आपकी कब से है, ये आपका बहुत ही ज्यादा मायने रखता है। कई व्यक्ति इसे बिल्कुल भी नजरअंदाज कर देते हैं। हाँ, मुझे क्या देखना, कोई भी पोटेंसी ले लूंगा, मुझे आराम हो जाएगा। फिर थोड़ा बहुत आराम होता है, फिर से यह प्रॉब्लम्स उनकी बनी चली आती है और व्यक्ति बोलता है कि होम्योपैथिक में रिजल्ट्स नहीं मिलते हैं। मैं आपको बता दूं, जब भी आप सेलेनियम लें तो थ्री एक्स में ले या थर्टी में ले, टू हंड्रेड में आपको नहीं लेना है। थर्टी में चार बूंद सुबह और चार बूंद शाम को टंग डोज लें और ये जो तीन ही मेडिसिन है एक साथ आप ले लें तो आपकी प्रॉब्लम्स पूरी तरह से ठीक हो जाएगी। फिर भी यदि कोई कंफ्यूजन है तो मैं डेली रात्रि नौ बजे लाइव आता हूं, तो लाइव क्लिनिक में आप पूछ सकते हैं, या आप ऑनलाइन कंसल्टेंसी बुक करना चाहते हैं, आपको लंबे समय से प्रॉब्लम है, ऑनलाइन कंसल्टेंसी आप लेना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स के नीचे पूरी जानकारी दी गई है। स्क्रीन में आप मैं अपना नंबर दे देता हूं, ऑनलाइन कंसल्टेंसी भी आप ले सकते हैं ताकि ताकि आपको और भी प्रॉब्लम्स है तो प्रॉपर ट्रीटमेंट आपका हो सके। दोस्तों आज के इस वीडियो में बस इतना ही, कल फिर मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।